मनसा गांव में एक लोहार श्याम गोपाल रहता था। उसका एक भरा पूरा परिवार था, जिसका लालन पालन करने के लिए उसे कई बार दिन रात काम करना पड़ता था। रोज की तरह आज भी काम पर जाने से पहले श्याम गोपाल ने अपना खाने का डिब्बा बांधने के लिए अपनी पत्नी से कहा। पत्नी जब डिब्बा लेकर आई तो श्याम गोपाल ने कहा,
मुझे आज आने में देर हो जाएगी, शायद मैं रात को ही आऊं।
इतना कहकर श्याम गोपाल अपने काम पर निकल गया। काम पर जाने का रास्ता एक जंगल से होकर गुजरता था। वहां जैसे ही श्याम गोपाल पहुंचा तो उसे कुछ आवाज सुनाई दी। जैसे ही श्याम गोपाल कुछ पास गया तो उसने देखा कि एक साधु मंत्र जप रहा है। श्याम गोपाल ने हैरान होकर पूछा।
आप ठीक है?
उस साधु को श्याम गोपाल नहीं जानता था, लेकिन साधु ने एकदम से उसका नाम लेकर कहा,
आओ श्याम गोपाल बेटा, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। मैं भूखा हूं, मुझे अपने खाने के डिब्बे से कुछ खिला दो।
बाबा से अपना नाम सुनकर श्याम गोपाल हैरान था, लेकिन उसने कोई सवाल नहीं किया और सीधा अपना खाने का डिब्बा निकालकर उन्हें दे दिया। देखते ही देखते बाबा ने श्याम गोपाल का सारा खाना खा लिया। उसके बाद उस साधु ने कहा,
बेटा, मैं तो सारा खाना खा गया, अब तुम क्या खाओगे? इसके लिए मुझे माफ करना।
कोई बात नहीं बाबा, मैं काम के लिए बाजार जा रहा हूं, तो मैं वहीं से कुछ खा लूंगा।
यह सुनकर उस साधु ने श्याम गोपाल को खूब आशीर्वाद दिया और भेंट के तौर पर एक हथौड़ा भी दे दिया। श्याम गोपाल ने कहा,
मैं इस हथौड़े का क्या करूंगा? मेरे लिए आपका आशीर्वाद ही काफी है। इसे आप ही रखिए।
साधु ने कहा,
बेटा, यह मामूली हथौड़ा नहीं है। यह एक जादुई हथौड़ा है जो मेरे गुरुजी ने मुझे दिया था और अब मैं तुझे दे रहा हूं क्योंकि तुम्हारा दिल साफ है। इसका इस्तेमाल अच्छे कामों के लिए ही करना और किसी दूसरे के हाथ में इसे कभी मत देना।
इतना कहकर वह बाबा वहां से अदृश्य हो गए। श्याम गोपाल अपने हाथों में हथौड़ा लेकर बाजार काम करने के लिए चला गया।
औजार बनाने से पहले आज इसी हथौड़े से मैं लोहा पीटता हूं।
जैसे ही उसने लोहे पर हथौड़ा मारा वह सीधा औजार बन गया। दूसरी बारी में लोहे के बर्तन बन गए।
श्याम गोपाल समझ गया कि यह सच में जादुई हथौड़ा है। वह जो भी बनाने की सोच के साथ लोहे पर हथौड़ा मारता, लोहा सीधा वहीं बन जाता। जादुई हथौड़े की वजह से श्याम गोपाल का काम जल्द ही खत्म हो गया और वह अपने साथ ही उस जादुई हथौड़े को घर ले गया। इसी तरह रोज श्याम गोपाल उस हथौड़े से जल्दी काम खत्म कर लेता और कई बार ज्यादा बर्तन बनाकर उन्हें गांव के लोगों को बेच देता था। धीरे धीरे उसके घर के हालात पहले से कुछ ठीक होने लगे। एक दिन गांव का मुखिया उसके घर आया और बोला,
हम गांव वालों को शहर जाने में बहुत ज्यादा समय लगता है। क्या तुम अपने हथौड़े से गांव और शहर के बीच आने वाला एक पहाड़ तोड़ने में मदद करोगे? इससे बीच में एक सड़क बना लेंगे और गांव से शहर का सफर भी आसान और छोटा हो जाएगा।
मुखिया की बात सुनकर श्याम गोपाल ने उसे जादुई हथौड़े से उस पहाड़ को तोड़ दिया। मुखिया और गांव के लोग बहुत खुश हुए और उसे खूब शाबाशी दी। पहाड़ तोड़ने के बाद घर लौटते समय श्याम गोपाल ने सोचा कि
इस जादुई हथौड़े से मेरा काम जल्दी हो जाता है, लेकिन कुछ ज्यादा फायदा तो हो नहीं रहा है।
इसी सोच में डूबे हुए श्याम गोपाल घर जाने की जगह दुखी होकर जंगल की तरफ चला गया। उस जंगल में वही साधु बाबा श्याम गोपाल को दोबारा दिखा। श्याम गोपाल ने उन्हें अपने मन की सारी बातें बता दी। उस साधु ने कहा,
इसका उपयोग सिर्फ औजार और बर्तन बनाने व पहाड़ तोड़ने तक सीमित नहीं है। इससे तुम अपने मन का कुछ भी बना सकते हो और किसी भी कठिन चीज को आसानी से तोड़ सकते हो।
श्याम गोपाल ने अच्छे से साधु बाबा से उस जादुई हथौड़े का इस्तेमाल करने का तरीका सीखा। उसके बाद श्याम गोपाल ने बहुत धन कमाया। आज श्याम गोपाल एक अमीर आदमी बन गया है। अभी भी वह जब भी जरूरत महसूस होती है तो उस जादुई हथौड़े का इस्तेमाल कर लेता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि चाहे कोई वस्तु हो या दिमाग, इनका इस्तेमाल पूरी तरह से करना चाहिए। साथ ही अपने पास मौजूद सामान का मोल समझना भी जरूरी है। निराश होने से काम नहीं बनता। तो बच्चों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? अगर आपको कहानी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.